हालो गाईस आज किस फ्योडियो में आप लोगों पताऊंगा कि अगर आप भी कफी बार ऐसा होता हैं कि आप अपने मॉबाइल को अपडेट करना चाहते हैं लेकिन उसके टाइम आपका मॉबाइल की स्क्रेंड ओफ हो जाती है ओटोमेटिक लिए 30 सेकेंड का टाइम होता हैं जिसके बाद आपकी मॉबाइल की स्क्रेंड ओफ हो जाती है तो उसके बाद आपका अपडेट वापस से स्टाटिंग से अपडेट होने लगता है तो दोस्तों इस वीडियो मैं आप लोगों बताऊगा अगर आपके जब भी आपका मॉबाईल का अपडेट आए तो दोस्तों कभी का पार ऐसा हो था है कि आपका मॉबाइल का स्क्रेंड का लोग लगता ही वो update है starting से शुरू हो जाता है वापस update हो ले लगता है तो दोस्तो इस problem को solve करने के लिए दोस्तो आपको यह सब back जाना है सबसे पहले आपको mobile की setting माना है यहाँ देख सेटिंग का option पर इस पा आने के बाद यहाँ पर आपको अपको सर्च बार में भी सर्च कर सकते हो यहाँ पर आपको डून लेना है display brightness ठीक है तो दोस्तो यहाँ पर देख सेटे मेरे को यहाँ पर मिल गया है display brightness इस पर click करूँगा दोस्तो एंड इसका बाद यहाँ पर नीचे के स्क्रोल करूगे तो यहाँ पर आपको दोस्तो यहाँ पर देख सेटे है auto screen ओप ठीक है यहाँ पर auto screen ओप का option दिख रहा है उसके नीचे भी लिखा हुआ 30 सेकंड ठीक है 30 सेकंड का मैंने time set करके रहा है 30 सेकंड के बाद जै जब भी आपको अपना mobile update हो या फिर आपको अपने mobile का auto screen ओप मतलब जो भी automatically screen ओप हो जादी बिना टच किये वो लोक लग जाता है तो यह इसी time इसी मतलब auto screen ओप से यहाँ से होता है तो इससे आपको time को बढ़ा देना है यहाँ पर 30 मिनट का है तो आदे गंटे में आपक आपको यहाँ पर 30 मिनट कर देना है 15 सेकंड है तो भी आपको 10 मिनट 30 मिनट कर देना जैसा आपका update ओटोमेंटिकली हो जाएगा बिना screen लोक लगे ठीक है तो दोस्तों comment करके जुरू बता देना कि वीडियो आपको कैसा लगा अगर information वाकिए में चलके वीडियो को लाइक कर देना साथ ही महाँ चलों को सब्सक्राइब करके बेल आइक ओल पर जूरू से कर देना ताकि आपको यहाँ पर ऐसे वीडियो मिलते रहे हैं तो मिलते कि नेक्स्ट वीडियो में